ये वीडियो आप स्पेशली ड्रॉपर्स के लिए होने वाला है बहुत सारे हमारे ड्रॉपर स्टूरेंट्स हैं जो 2025 के लिए ड्रॉप कर रहे हैं और ड्रॉप एर में कुछ कुछ चीजों को द्याना आप लोगो रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है अदर्वाइस आपकी रैंग जो अभी आई थी 2025 में भी वही आएगी या फिर उससे भी खराब रैंग आपकी हो जाएगी ठीक है तो इस वेड़ों को स्पेशली ड्रॉपर्स के लिए जो भी ड्रॉप ले रहे हैं जो भी बच्चे उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट समझना सबसे इंप्रॉब्मेंट हुआ हो पर उतना जादा इंप्रॉब्मेंट नहीं हुआ हो कि आपको सीट मिल गई कॉलिज के अंदर में जिस वज़े से आपको ड्रॉप लेना पड़ रहा है तो यार एक स्ट्रॉक्चर तीन महीने का प्रोग्राम में लेकर के आया हो जिसमें आप ऊligen शोरा से अच्छे पेस में जो है ट्रिक्स को कवर कर सकते हो और यह बैच जो आपका है अगर आप इसको कवर कर Лेते हो तो आपको इसे लास् moment पर रश नहीं होगा 2025 के पहले कि आपको last moment में फिर से tricks सीखने के लिए आना पड़ रहा हो तो चीज को दियान में रखते हुए बच्चों की demand के वज़े से यहां पर जो इस batch को launch किया है इसके अंदर में आपको मेरी personal mentorship भी मिलेगी 3 महीने और mock tests भी होंगे इसके अंदर में आपको weekly practice problems, DPPs, surprise stress सारी चीज़े इसके अंदर में होंगी मेरे साथ आप personally इसके अंदर में connected रहोगी link description में जाके आप enroll कर लो 50% discount है early bird offer जो की कुरिछ दिन चलेगा उसके बाद में 50% discount जो है complete end हो जाएगा for the first 100 students इसको जो है लेकर के आए है और 14 तारिक से बैच जो है start हो रहा है तो आप जल्दी enroll कर लो 50% discount के अंदर में उसके बाद में batch की price बढ़ जाएगी आप समझो यार ड्रॉपर के अंदर में अगर आपकी rank इस साल ठीक है आपने 12th के साथ दिया आपकी rank क्या आई पहले तो वह देखो आप comment करके बताओ कि आपकी इस साल rank कितनी आई जे में में या जे एडवांस में specifically आप जे में का बता जाना कि आपके rank कितनी आई maximum students जे में वाले हैं जो drop ले रहे हैं अगर जे एडवांस भी दिया तो आप उसकी भी rank बताना अगर तो देखो आपकी rank 50,000 थी let's say एक example दे रहा हूँ तो आपकी current value 25,000 rank के अंदर है मतलब अगर आप अभी 2025 के जो aspirants है जो अभी class 12th में आये हैं आप उनके साथ exam दोगे न तो अगर आपकी rank 50,000 के आसपरस थी तो अगर आज exam लिया जाए 2025 के aspirants के साथ में आपका तो आप 25,000 के अंदर rank लेया होगे आप अगर आप 1,00,000 rank ला लो 2,00,000 rank लाए और आप drop कर रहे हो तो आपकी current potential 1,00,000 के अंदर है मतलब आप अगर आज exam दोगे 2025 के batch के साथ में तो आप 1,00,000 के अंदर rank definitely वहाँ पे लाओगे क्योंकि बच्चे अभी नए है जो class 12th के अंदर में आये हैं बहुत सारों का syllabus भी complete नहीं हो एंसाइप हो सक को 10,000 rank लाना है या 5,000 rank लाना है आप अल्रेडी 10,000-5,000 पे हो पहले तो यह समझो the probability of you cracking the exam with a good rank is much more क्योंकि आप अल्रेडी एक बर exam दे दियो हो आपने fear anxiety जेन लिया है nervousness को कैसे handle करना है exam pressure कैसे handle करना है आपने थोड़ी दुनिया देख ली है compared to class 12 aspirants और class 12 aspirants के 11-12 में जब बच्चे रहते हैं काफी हवा में रहते हैं आप भी बहुत ज़्यादा हवा में रहे होगे एक दो साल पेले बढ़ आपको reality समझ आई जही की reality समझ आए आपको समझ आए कि 90% बच्चे तो 100 मांच भी नहीं ला पाते हैं कि आपको समझ आया कि भाई कितना ज़्यादा आप illusion में थे कितना ज़्यादा unrealistic goals आपके थे कितना कम आपने पढ़ाई किया है right so अब आपको कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जिससे कि आपकी जो current rank है suppose कर लो आप एक लाग rank लाए इस साल अब आपकी current rank कितने मैंने बताई 50,000 के अंदर तो कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जिससे कि 50,000 से पीछे वाले बच्चे आपको overtake करे मतलब जो बच्चे अभी 12 में है जो आपसे पीछे है अगर आज exam होता तो वो आपको overtake करे ऐसा कोई काम नहीं करना है आपको सबसे पहली चीज तो यह है पहले इस चीज को बचाओगे बाकी बच्चों से और जादा आगे निकल जाओगे रैंक आपके इंप्रूब हो जाएगी पहले यह जो बच्चे हैं इनको अपने युनो अपने से बेटर मत होने दो क्यों क्लास 12 वाले बच्चों का काम क्या है ओवर्टेक करना आपको और आपका काम क्या है उनको ओवर्टेक ना करने देना क्योंकि आप एक ड्रॉपर हो और आपको और भी ड्रॉपर्स को ओवर्टेक करना है कि आप दो बादसवान में आ रहे हैं और वो students जो class 12th के हैं जो आपसे ज़्यादा रहे हैं कभी भी ला रहे हैं उनके पास भी आपको पहुचना है क्योंकि बहुत सारे तेट students भी होते हैं इसमें क्या है majorly कुछ-कुछ mistakes बच्चे करते हैं drop year में आप जिसे आये हो तो आपका एक race है एक race आपका end हुआ आप एक नया race start होगा तो आप गलती क्या करते हो बहुत ज़्यादा theory के अंदर में चले जाते हो बहुत सारे बच्चे बहुत सारे coaching में भी क्या होता है आप chapter 1 से theory पढ़ने start कर देते हो unwanted चीजों का notes बनाना ये वो करना आप start कर देतो वहां class 12 का बच्चा आपको overtake कर लेता है क्योंकि वह momentum में है उसको खेल समझ में आ रहा है आपको खेल समझ में आ आगे उसके बाद लिए आप क्या करते हो class notes बनाते हो theory है ना मुझे याद है मैं जब drop year में कोटा गया था मेरी kinematics की class थी और मुझे notes teacher बता रहे थे अच्छे कोचिंग के अंदर में notes लिखाया जा रहा था distance क्या होता है displacement क्या होता है क्योंकि coaching का वह curriculum है अब अगर वो यह चीज materials होते हो उसमें भी theory भगिरा रहती है आप बच्चे उसको पढ़ने लग जाते हो वो time में क्लास्टरल का बच्चा आपको वो टेक कर लेगा दूसरी आपके गलती है क्योंकि आपने दो साल का जो burden है जेल कर आपको एक break मिला है आप खुड़ा सा distraction में चले जाते हो लड़क चीजे खराब है ज्यादा नए चीजे आप addiction में आ जाते हो alcohol लेना स्टाट कर देते हो इक लब्स जाना स्टाट कर देते हो यह चीजे बहुत खराब है तो इससे क्या होगा दो तीन महीना में आपको वो टेक कर जाएंगे और जो बाके droppers है वो भी आपसे काफी आगे निक बात करो जब बोर्ड इग्जाम होता है अक्चली जैनुरी एटम तक तो एकदम डिस्ट्राक्ट मत हो इंडेन इफ्यार सीरियस फॉर आइटी तो आपको आगे भी नहीं होना है बट जैनुरी एटम तक आप चार-पंच महीना की बात देखो चार-पंच महीना अगर आप डिस्ट्राक्ट नहीं होगे ट्वल्ट वाले बच्चों को अपने से आगे नहीं आने दोगे बाकी बच्चों से बेटर करोगे आपकी रैंक आजएगी जैनुरी में इनाइटी इस फिक्स कर लो छे महीने की बात है उसके बाद में फिर थोड़ा डिस्ट्राक्ट होना हो तोड़ा चिल करना हो कर सकते हो क्योंकि उस टेंट वो पच्चे बोट के लिए बिजी रहेंगे वो तब आपको उतना जाद होवर टेक्नी कर पाएंगे जो अभी कर देंगा और जैनुरी आपकी स्पॉर्ट में जाएंगे क्या आपको बात समझना रहा है और प्राक्टिस तो ट्रिक्स कोर्स का बाच हो एक कम्प्लीट प्रोग्राम है उसके अंदर में टेस्ट सारी चीज़े होंगी तीन महिने में आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी काफी जादा बढ़ जाएगी तो उसमें आप इन्रोल कर सकते हो ब्रॉपर वाले बच्चों को पता है थोड़ा सा हवा में होते हैं उनको ट्रिक्स और ये टेक्नीच्स और ये सारी चीज़े ऐसा लगता है उनको कि हम यह लगाएंगे आपका भी शायद पहले ऐसे ही था बट फिर आप मेरे चैनल पर आया आपने सीखा समझा तो अब आपके बसमें आप उस चीज को ब झाल झाल